हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति आपके अपने चैनल Mantra Education Hub में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज जो हम बात करने वाले हैं, एक बार फिर से आरसीआई सर्कुलर के बारे में बात करने वाले हैं और ये जो सर्कुलर है वो ऑनलाइन एडमिशन के रिगार्डिंग है। और ये जो आप लोग जानते हैं कि प्रोसेस जो चल रहा है ऑनलाइन एडमिशन का, उसमें एक बार पहले भी अपडेट आई है और उसमें अपडेट के अंदर एडमिशन की डेट बढ़ाई गई थी और उसके अंदर जो लास्ट डेट दी गई थी पंद्रह अक्टूबर दी गई थी और वो फिनिश हो चुकी है। इसी के रिगार्डिंग अब जब फिनिश हुई है तो उसके बाद एक बार आरसीआई ने फिर से सर्कुलर जारी किया है। तो चलिए देखते हैं बिना वक्त ज़ाया किए कि सर्कुलर में लिखा क्या है। आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो और अपडेट्स जानने के लिए और नई इन्फॉर्मेशन जानने के लिए, नॉलेज के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन बटन को ज़रूर दबाइएगा, जिससे इस चैनल पे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल जाएगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आप लोग देख सकते हैं कि सर्कुलर सोलह सोलह अक्टूबर 2020 में जारी किया गया है और इसमें नीचे सुबोध जी के यानी जो मेंबर ऑफ सेक्रेटरी अभी करंट में है उनके साइन है। ये मैं इसलिए दिखा रही हूँ क्योंकि सोशल मीडिया पे बहुत सारे ऐसे जो हैं सर्कुलर जारी होते हैं जिनमें साइन नहीं होता है, ओरिजिनल नहीं होते और लोग परेशान होते हैं, गलत इन्फॉर्मेशन जानते हैं कि ये सही है या गलत है। आपको अगर सही इन्फॉर्मेशन जाननी है तो आप पहले आप यहाँ देख सकते हैं कि साइन है या नहीं है, और उसके बाद भी अगर आपको कुछ डाउट होता है तो आप आरसीआई की साइट पे जाके दे सकते हैं। अगर ओरिजिनल होगा जो इसका सर्कुलर तो उनकी साइट पे वहाँ पे ज़रूर मिल जाएगा। तो चलिए बिना वक्त ज़ाया किए आगे बढ़ते हैं क्योंकि ये ओरिजिनल है और इन पे साइन भी है सुबोध जी के। इसके अंदर कह रखा है कि notification of extension of the last date for submission of online application for admission to diploma level courses for the academic session 2020-21 through centralized online admission portal. जो एडमिशन अभी चल रहे थे, ऑनलाइन प्रोसेस जो चल रहा था, उसे अभी और बढ़ा दिया गया है। ये खुशखबरी है जिन्होंने एडमिशन लेना है और अभी तक नहीं लिया गया है। तो लेकिन एक चीज़ याद रख लीजिए कि एडमिशन की डेट बढ़ गई है। कितनी बढ़ी है अभी हम नीचे देख लेते हैं। चलिए पहले नीचे ही देख लेते हैं कितनी बढ़ी है। आगे बढ़ते हैं। The council is the receipt of several request from जो heads of the training institution and prospective candidates for extension of last date for submission of online application for admission to diploma level courses at RCI's approved institutes. RCI के जो अप्रूव्ड इंस्टीट्यूट्स हैं उनके द्वारा रिक्वेस्ट डाली गई थी कि ये जो एडमिशन का प्रोसेस है उसे थोड़ा सा और लंबा किया जाए क्योंकि और लोग हैं इसके अंदर जो लेना चाहते हैं एडमिशन, तो उसके लिए रिक्वेस्ट डाली गई थी और उस रिक्वेस्ट को अप्रूव्ड कर दिया गया है आरसीआई द्वारा।
नेक्स्ट जो पॉइंट है आपका डेट के लिए ही बता रखा है। Consequent upon considering their request and the provide on one more opportunity to prospective candidates, the last date for submission of online application has been extended up to 20th October 2020. अब जो बढ़ा दी गई है वो डेट आपकी 20 अक्टूबर तक बढ़ा दी गई है, लेकिन साथ ही साथ ये भी बोल दिया गया ये लास्ट अपॉर्चुनिटी है, इसके बाद नहीं बढ़ेगा। तो इस चीज़ को ध्यान देने वाली बात है जो मैं पहले अभी बताने वाली थी, रुक गई थी, उसको मैं अब कंटिन्यू करती हूँ। लास्ट डेट ट्वेंटी है, तो अब जिसको एडमिशन लेना है वो ले लीजिए, इसके बाद एडमिशन की डेट नहीं बढ़ेगी। ये उन लोगों के लिए खुशी की बात है जो किसी भी कारणवश अभी तक एडमिशन नहीं ले पाए हैं, तो अब आपके लिए लास्ट अपॉर्चुनिटी है, आपको ले लीजिए। और जिनका एडमिशन हो गया है वो टेंशन में है कि कब आपकी मेरिट लिस्ट आएगी और कब हमारी क्लासेस शुरू होंगी। जैसे ही एडमिशन का प्रोसेस ख़त्म होगा, इन 15 डेज़ के अंदर कैंडिडेट्स की लिस्ट आनी शुरू हो जाएगी, मेरिट लिस्ट आनी शुरू हो जाएगी। और उसके बाद जैसे ही ये फाइनल होगा तो आपकी ऑनलाइन क्लासेस शुरू हो जाएंगी। एज अ सिचुएशन देख के जैसे स्टेट्स के डिसीज़न होंगे कि ऑनलाइन ले, जहाँ पे इंस्टीट्यूशन की ऑनलाइन चल रही हैं तो ऑनलाइन चलेंगी, जहाँ पर इंस्टीट्यूट्स बुला रहे हैं तो वहाँ पे जो है आपकी टीचर्स के साथ फेस टू फेस क्लासेस चलेंगी। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए कि जल्दी से आपकी क्लासेस भी जल्दी अब आपकी शुरू हो जाएंगी। नवंबर दिसंबर तक आपका ये सब प्रोसेस ख़त्म होके आपकी क्लासेस शुरू हो जाएंगी नवंबर तक, फाइनली है आपकी नवंबर तक शुरू हो जाएंगी। तो इसलिए आप अब इस चीज़ के लिए तैयार हो जाइए। अब और एडमिशन की जो है डेट नहीं बढ़ने वाली है, फाइनल डेट जो आ गई है ट्वेंटी अक्टूबर टू थाउजेंड ट्वेंटी है। तो अब आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा और आगे भी ध्यान रखिएगा। कभी ये जो सोशल मीडिया पे जो फेक नोटिफिकेशन आते हैं तो उसका भी ध्यान रखिएगा और साथ ही साथ एडमिशन का भी ध्यान रखिएगा। अब इसके बाद और डेट नहीं निकलने वाली है, तो इसलिए अब आप भर लीजिए। साथ ही साथ जिन्होंने एडमिशन हो गया है वो भी टेंशन में है कि हमारी क्लासेस कब शुरू होंगी, हमारी क्लासेस कब शुरू होंगी, बार बार मेरे पास मैसेज आ रहे हैं। तो उसके लिए भी बता रही हूँ कि जल्दी से ये प्रोसेस ख़त्म होने के बाद जब मेरी लिस्ट आएगी तब आपका जो है क्लासेस शुरू हो जाएंगी, तो टेंशन लेने की बात नहीं है। तो चलिए इसी के साथ उम्मीद करती हूँ कि आपको ये जो है नोटिफिकेशन या सर्कुलर जो है आपको समझ में पूरी तरीके से आ गया होगा। तो और जब भी कोई नई अपडेट आएगी तो मैं आपके लिए सामने आपके लिए ज़रूर लेकर आऊँगी।
आज की क्लास यहीं ख़त्म होती है। उम्मीद करती हूँ आज की क्लास आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, जिससे इस चैनल पे आने वाली नई वीडियो की सभी नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल जाए।